Hello friends, welcome to my channel health tips. दोस्तों आज मैं आपको गर्भावस्था के नौ से लेके तेरह हफ्ते यानी कि तीन माह में शिशु के विकास के बारे में बताऊंगी कि गर्भ में शिशु तीन माह का होते होते कितना विकसित हो जाता है। तो वीडियो को जरूर देखिए एंड तक बिना स्किप किए। दोस्तों इस माह में शिशु के हाथ और पैरों की उंगलियां और नाखून विकसित होने लगते हैं और बच्चे की मांसपेशियां, उपस्थियां, हड्डियां और मसूड़े भी बनने लगते हैं। बच्चा अपने हाथ पैरों को हिलाना डुलाना शुरू कर लेता है, लेकिन उसके बहुत छोटे होने के कारण अभी भी आप ये सब महसूस नहीं कर पाएंगी। शिशु का चेहरा भी इस दौरान पूरा बन जाता है और अब बच्चा अपना अंगूठा और मुट्ठी चूसने भी लग जाता है और शिशु मूत्र त्याग भी करने लग जाता है। इस माह के अंत तक आपके शिशु यानी भ्रूण का आकार मटर की फली के जितना हो जाता है और भ्रूण की लंबाई सात से लेकर आठ सेंटीमीटर यानी कि तीन इंच तक हो जाती है और उसके शरीर की लंबाई का एक तिहाई हिस्सा उसके सर का होता है। शिशु का वजन इस दौरान अब लगभग तेईस ग्राम तक का हो जाता है। आपका शिशु इस दौरान एमनियोटिक द्रव भी निकलना शुरू करने लगता है। यह द्रव अधिकांशतः पानी ही होता है, लेकिन इसमें पोषक तत्व भी होते हैं जिन्हें कि शिशु अवशोषित करता है, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, ग्लूकोज और इलेक्ट्रोलाइट्स। इस माह में बच्चे के अंग और सिस्टम्स डेवलप हो रहे होते हैं और बच्चे का सेक्स भी बनके विकसित होना शुरू हो जाता है। हालांकि अल्ट्रासाउंड टेस्ट द्वारा अभी भी आप इसे नहीं देख सकते हैं। यदि आपके गर्भ में पुत्र है तो उसके वृषण बन गए होते हैं और उसका लिंग भी बनके बढ़ने लगता है। और अगर आपके गर्भ में पुत्री है तो उसके अंडाशय का बनना अब तक पूरा हो चुका होता है और उनमें लगभग बीस लाख अंडे अभी मौजूद होते हैं। इस दौरान महिला के प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन के बढ़ने के कारण महिला की पाचन क्रिया धीमी हो जाती है, तो इसके कारण गैस बनना और पेट फूलने की समस्या भी हो सकती है। इस दौरान आप अधिक थकान महसूस कर सकती हैं और सिर दर्द की प्रॉब्लम भी बनी रह सकती है। गर्भावस्था के तीसरे महीने में तनाव सबसे ज्यादा होता है, जिससे कि आपके शरीर में कई तरह की, की दिक्कतें आ सकती हैं। इस महीने में गर्भवती महिलाओं को ज्यादा काम करने से बचना चाहिए। तेरह हफ्ते बीत जाने पर आप लगभग अपनी पहली तिमाही पूरी कर लेती हैं और आपका तीसरा महीना भी पूरा हो जाता है। इसका मतलब कि गर्भावस्था के शुरुआती लक्षणों जैसे कि मितली आना, मॉर्निंग सिकनेस और स्तनों में संवेदनशीलता इत्यादि से आपको अब थोड़ा आराम मिलना शुरू हो जाता है और आगे आने वाले महीनों में आपके बच्चे के आकार के साथ साथ गर्भ का आकार भी बढ़ने लगेगा और पेट दिखाई देने लगता है। दोस्तों इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपसे कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay healthy, stay safe and thanks for watching my videos.